आज की इस वीडियो में सिलाई से रिलेटेड पांच ऐसे टिप्स आप लोगों को देने वाला हूं जिसको देख करके आपका दिल खुश हो जाएगा, जिसमें आपका प्लेट्स लगाने से लेकर के पाइपिंग, शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम, रफू करना, तुरपाई करना जैसे टिप्स शामिल हैं। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना, शेयर करना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं पहले टिप्स से, जिसमें मैं आप लोगों को रफू करने का एक शानदार तरीका बताने वाला हूँ। देखो, रफू करना तो सभी लोग जानते हैं, लेकिन आज मैं बता रहा हूँ जिस कपड़े पर आपको रफू करना है ना, उसी कपड़े का धागा निकाल करके इसको आप किस प्रकार से रफू करेंगे। तो आप पहले धागा निकाल लेना। देखो, कपड़े से धागा आराम से निकाला जा सकता है, सभी को पता है, क्योंकि धागों से ही मिलकर तो कपड़ा बनता है। अब यहाँ पर ये जो धागा है कंप्लीट, आप इसको मशीन पे नीचे बॉबिन पे भी और ऊपर भी फंसा लेना और उसके बाद आप इसको रफू करना। तो जब आप उस धागे को फंसा करके रफू करते हैं ना, तो आपको इसका बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। बिल्कुल लगेगा ही नहीं कि आपने रफू किया हुआ है, है ना। आप कितनों भी सेम टू सेम धागा मिला करके जब रफू करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम क्या आती है, वो अलग से उभर के दिखता है, चाहे वो कितनों भी सेम रहे। लेकिन जब आप इस धागे से ही, कपड़े के धागे से ही जब रफू करते हैं तो एक तो वो धागा पतला रहता है और दूसरा उसी का धागा रहता है, तो वो बिल्कुल एग्जैक्ट सेम रहता है। तो उसके बाद जब आप रफू करते हैं तो ये कुछ इस प्रकार से क्वालिटी आती है। आप इसको जब देखेंगे, हल्का दूर से भी देखेंगे ना, तो आपको बिल्कुल नज़र नहीं आएगा कि आपने रफू किया। तो ये शानदार आइडिया आपको कैसा लगा ये ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा, और पसंद आए तो इस बात पे लाइक ज़रूर से कर देना। देखो, हमने बॉबिन पे भी वही धागा लगा रखा था। तो ये था टिप नंबर वन। अब चलते हैं टिप नंबर टू की तरफ। ये धागा यहाँ से करते हैं रिमूव। देखो, जैसे ही आप टिप नंबर टू पे आते हैं, मैं आपको यहाँ पर प्लेट्स लगाने के लिए एक टिप बता रहा हूँ जो कि आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है, ट्रेंड पर है। तो आपको क्या करना है, ये इस तरह से एक इंच मार्क करना है, ठीक है। एक इंच एक सूत एक इंच इस प्रकार से कर सकते हैं और फिर सीधा इसको मिला लेना है। मिलाने के बाद आप क्या करोगे, इसको कटिंग कर लेना, ठीक है। देखो, ये जो चीज़ें हैं आजकल बहुत ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं। आप लोगों ने मुझसे कहा कि सर आप इस तरह का ट्रिक बताओ बिगिनर्स के लिए, सीधी सीधी प्लेट्स लगाने का एकदम सरल सिंपल तरीका मैं बताने वाला हूँ। एक इंच एक सूत या फिर सवा इंच ज़्यादा से ज़्यादा, और इधर हमने लिया लगभग पौना तीन इंच। तो इसको पहले बराबर मिला लेते हैं और उसके बाद देखो यहाँ पर इसको रख करके इस तरह से मार्क करेंगे। ये आज की एक वॉइस ओवर वीडियो है जो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि इन सबको ना बहुत डिटेल में बताओगे ज़्यादा समय लग जाता है, इसलिए ये वॉइस ओवर कंटेंट है ताकि आपका समय बचे और कम से कम समय में पांचों के पांचों टिप्स आप देख सकें। देखो, तीन इंच है कंप्लीट। अब इसका हाफ डेढ़ इंच पर एक मार्क करके इस तरह से हम इसको निशान लगा लेंगे, सेंटर पॉइंट बना लेंगे। अब हमें इसमें बनाना क्या है, पलटाने के लिए ना बनाना है। कैसे, आप इसको वो जो कैंची का जो शेप होता है ना उस तरह से दे सकते हैं, चिमटा समझ सकते हैं पलटाने के लिए। तो ये इस प्रकार से आपको पहले इसकी कटिंग करनी है बराबर शेप में।
ये ऐसे पुट्ठा थोड़ा सा मोटा होना चाहिए, एकदम पतला रहेगा तो काम नहीं बनेगा, हार्ड पुट्ठा होना चाहिए। और उसमें आप इसमें इस तरह से कटिंग करोगे, ठीक। इससे आप प्लेट्स बनाएंगे, ये देखिए। और ये जो है इसको यहाँ पर फिक्स कर देंगे। तो फिक्स करने का जो ट्रिक रहेगा वो क्या रहेगा, आपको सिंपल सा कोई भी टेप यूज़ करना है और उस टेप से आपको इसको फिक्स करना रहेगा। ये देखो इस तरह से, जो प्लेजर है ना बिल्कुल उसके जस्ट साइड में और उसके समांतर ही रखना है, जो उसका सामने का हिस्सा है उसके बिल्कुल समांतर, ठीक है। अब क्या करेंगे, कोई भी कपड़ा लेंगे जिसमें आपको प्लेट लगानी है, चाहे वो सलवार हो, चाहे चूड़ीदार हो, चाहे जिस भी कपड़े पर आपको प्लेट लगानी है, मोटे प्लेट्स जिसमें ज़रूरत पड़ते हैं, बड़े-बड़े प्लेट्स के लिए स्पेशली है ये, छोटे प्लेट्स के लिए तो मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है। साढ़े दस इंच अप्रॉक्स ये हमने रखा। अब देखो, जैसे मान लो आपको प्लेट लगानी है, पटियाला में प्लेट्स कैसे लगती हैं, आमने सामने प्लेट्स लगती हैं। तो ये जो चीज़ है इसको आप अंदर, एक अंदर रखोगे, एक बाहर रखोगे, ठीक है। उसके बाद देखो इसको पलटाने का ट्रिक क्या कहता है, ऐसे आपको घुमा देना। तो ये अपनी साइड अगर मोड़ करके प्लेट बनाना है उसके लिए है, ठीक है, इस तरह से। अब आपने साइड में जो लगा रखा है उसका काम क्या है कि वो आपकी प्लेट को इधर उधर जाने नहीं देता। साथ ही साथ आपको ये आइडिया हो जाता है कि आपको बस वहीं तक रखना है प्लेट को, कम ज़्यादा नहीं करना है। देखो प्लेट की अपनी अलग-अलग साइज होती है, है ना। हम वो जो फंसा के रखे हैं उससे थोड़ा सा छोटा-छोटा ले रहे हैं, अगर आप चाहें तो उसे थोड़ा बड़ा भी ले सकते हैं, उसके बिल्कुल बराबर भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये अलग-अलग मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको समझें और देखें। तो ये जो चीज़ें हैं ये आपको बेहद पसंद आती हैं, इस तरह की जो ट्रिक्स हैं। तो ये आपने इस प्रकार से एक प्लेट लगाने का ट्रिक देखा। ऐसे ही जस्ट अपोजिट आप इसके प्लेट्स लगा सकते हैं, बॉक्स प्लेट वगैरह लगाना है वो भी लगा सकते हैं बहुत आसानी से। तो ये क्या था, टिप नंबर टू, जो कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसके बाद जैसे उल्टी प्लेट्स लगानी है तो वो कुछ इस टाइप से लगेंगे। कितना कपड़ा उठाना है, क्या करना है, ये कोई ज़रूरत नहीं है आपको जानने की, आप बस उसको रखिए, एक बराबर अपने आप प्लेट्स बनती जाती हैं, कोई मेजरमेंट की आवश्यकता नहीं है, कुछ आवश्यकता नहीं है, ठीक है। बस वो रखने का टेक्निक जो हमने साइड में फंसा रखा है और कितनी दूरी से हम उसको रख रहे हैं, ये देखो कितना दूरी से पलटा रहे हैं, वो चीज़ें बस आपको देखने और समझने लायक होती हैं। और वैसे जब आप सीख जाते हैं ये तो सारी चीज़ें चोचले लगते हैं, है ना। तो आप अगर सीख गए हैं तो ये आपके लिए नहीं है, नहीं सीखे हैं प्लेट्स लगाना तब आपके लिए ये काम आ सकता है।
ये देखो कंप्लीट आ गया। अब देखते हैं थोड़ा सा बॉक्स प्लेट के लिए। ये इस प्रकार से रखे, उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से वापस पलटा लेंगे। अच्छा, बॉक्स प्लेट के जो सूट के डिज़ाइंस हैं या और किसी भी तरह के डिज़ाइंस कितने लोग देखना चाहेंगे? बॉक्स प्लेट बहुत पहले ज़्यादा चलते थे, आजकल इसका ट्रेंड कम हो चुका है या लगभग ख़त्म हो चुका है। तो अगर आप लोग चाहेंगे कि बॉक्स प्लेट के जो डिज़ाइंस बनते हैं तो वो अगर आप लोग चाहेंगे तो बिल्कुल बताएंगे, ठीक है। तो ये इस प्रकार से जो है ये वाली प्लेट्स भी आप आसानी से लगा सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। बस एक बार आप फोल्ड करना सीख गए ना तो फिर आप उल्टा सीधा जैसा चाहो वैसा फोल्ड कर सकते हो, इसमें आपको परेशानी नहीं होगी। और ऐसा फोल्ड करते करते ना आपका आदत बन जाएगा, तो फिर हाथ से भी वैसे ही फोल्ड होंगे जैसा आप इस टूल से कर पा रहे हैं। तो ये टूल बनाने का आइडिया आपको कैसा लगा ज़रूर से कमेंट करना, और लाइक तो करते ही जाइए। वीडियो पे लाइक्स बहुत कम आते हैं तो ये मुझे अच्छा नहीं लगता, लाइक्स करते जाना है फटाफट से, है ना। चलते हैं टिप नंबर तीन की तरफ। ये बॉक्स प्लेट हमने यहाँ पर बना लिया है, ये देखो ये पूरा रेडी है, पूरा तैयार है। अभी टिप नंबर तीन क्या कहता है, पाइपिंग। पाइपिंग में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। जैसे ब्लाउज बनाने के बाद अगर आपके शोल्डर गिर रहे हैं तो आप क्या करोगे, पाइपिंग से रिलेटेड क्या कर सकते हो। पाइपिंग को खोल करके मैं आपको एक जो ट्रिक बता रहा हूँ इसको बिल्कुल ध्यान देना। क्यों, ये जो शोल्डर है ना इसको आपको काटना है। काटना है का मतलब ये हल्का हल्का इस तरह से, उसके बाद आपका शोल्डर बाहर हो जाएगा। फिर आप इस पाइपिंग को भी काट दीजिए। देखो ये जो चीज़ है ये थोड़ा सा रिस्की है, लेकिन टिप बहुत शानदार है। काटने के बाद डोरी को दोनों साइड से खींच लीजिए, ठीक है, इधर से भी खींच लीजिए और इधर से भी खींच लीजिए। अब भाई ब्लाउज बनाने के बाद शोल्डर गिर रहा है तो कुछ ना कुछ तो उपाय करना पड़ेगा। तो जो लोग डोरी पाइपिंग लगाते हैं उनके लिए ये बहुत ही शानदार ट्रिक है। ये जो मैं बता रहा हूँ ये टिप नंबर तीन और आने वाली टिप नंबर फोर दोनों पर लागू होगा कि अगर मान लो पाइपिंग बनाने के बाद आपका पाइपिंग पलट रहा है या उठ रहा है, खड़ी हो रहा है, है ना, तो उस कंडीशन में ये टिप भी आपके काम आएगा। उसके बाद आप क्या करो, शोल्डर को इस तरह से हल्का सा दबा के वापस से ज्वाइंट कर दो। डोरी खींचने पर शोल्डर टाइट होते हैं और जो पाइपिंग पलट रहे होते हैं वो भी सही हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इधर का भी सेम वैसे ही करेंगे। जैसे मैंने कहा ये थोड़ा सा रिस्की है, तो अगर आप पाइपिंग को सही से नहीं खींच पाए या आपने फुचड़ा वगैरह निकाल दिया, ज़्यादा काट दिए, कुछ दिक्कत कर दिए, तो फिर प्रॉब्लम में पड़ जाओगे, ठीक है। तो जितना काटने को बताया जा रहा है शोल्डर को उतना ही काटना, उतनी दूर से, और पाइपिंग को इस तरह से काटने के बाद ये देखो, बस इतना ही काटना और काटने के बाद आप दोनों तरफ के पाइपिंग को खींचना डोरी को, क्योंकि डोरी खींच जाती है अगर आप अच्छे तरीके से लगाए रहते हैं। अगर डोरी के ऊपर सिलाई चढ़ाए हो तो फिर ये आपके कोई काम का नहीं है। हमेशा ध्यान रखना कि जब भी पाइपिंग बना रहे हैं तो डोरी के ऊपर कभी भी सिलाई नहीं चढ़नी चाहिए। इस तरह से इतनी फिनिशिंग के साथ पाइपिंग बनाएं। उसके बाद आप क्या करोगे, ये इस तरह से दबा करके, हल्का दबा करके आप इसमें स्टिच कर दोगे, शोल्डर टाइट हो जाएंगे। ठीक है, ये देखो बाहर से वही फिनिशिंग दिखेगी, अंदर आपने छेड़ किया है, छेड़खानी किया है, उससे किसी को कोई मतलब नहीं है, किसी को पता नहीं लगेगा। तो ये ट्रिक है एक। अब देखो एक चीज़ और बताता हूँ, डोरी लगाने वाली ट्रिक। अगर आपको ये तामझाम नहीं करना है तो सीधा डोरी लगा दो, शोल्डर जो बाहर जा रहे हैं वो नहीं जाएंगे। आप डोरी लगा दोगे फिक्स हो जाएगा। तो रेडीमेड डोरी मार्केट में अवेलेबल है, आप अपने हाथों से बना सकते हैं, डोरी में फुंदरे लगा सकते हैं। और इस प्रकार से डोरी लगा करके आप जो शोल्डर बाहर जा रहा है उसको जाने से रोक सकते हैं, मतलब शोल्डर नहीं गिरेंगे। ठीक है, ये टिप भी बहुत ही शानदार है और इसको बहुत से लोग यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा लोग इसको यूज़ करते हैं आज भी, कि भाई हम पीछे डोरी लगा देंगे तो हमारा शोल्डर नहीं गिरेगा। हालांकि शोल्डर के ऊपर रिगार्डिंग मैंने पिछली जो वीडियो डाली वो जब आप देखोगे तो आपको इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन वो प्रोफेशनल्स के लिए है, ये बिगिनर्स के लिए है। साथ ही साथ कब के कंडीशन के लिए, आपका ब्लाउज जब पूरा बन गया है तब कैसे करोगे उसके लिए है, क्योंकि पूरा ब्लाउज तो आप खोल नहीं सकते। अब आता है टिप नंबर फोर, जो कि है तुरपाई करने का तरीका। तुरपाई करने का तरीका वो भी एकदम सुपर फास्ट। अभी आप देख रहे हैं हम एकदम नॉर्मली तुरपाई कर रहे हैं, है ना। ये देखिए इस तरह से सभी लोग करते हैं, लेकिन एक टिप मैं आपको दे रहा हूँ जिससे आप एकदम फास्ट तुरपाई कैसे करेंगे उसके बारे में जानते हैं। देखो ये इतना हमने तुरपाई कर लिया इतने दूर तक, उसके बाद ये इस टाइप से फटाफट फटाफट आप ये तुरपाई कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ देखना, ये ये टेक्निक देखना। अगर आप बहुत बार तुरपाई करके एक ही बार खींचोगे ना तो भी तुरपाई हो जाती है। ये देखिए, ये चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो इससे बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही स्पीड से आप तुरपाई कर सकते हैं। फिनिशिंग भी वही आएगी, लेकिन आदत बनाने में टाइम लगेगा। ठीक है, तो ये इस प्रकार से आप तुरपाई कर सकते हैं बिल्कुल सुपर फास्ट तरीके से। तो ये है आपका टिप नंबर फोर। और टिप नंबर फाइव क्या है, वो जैसे मैंने बताया टिप नंबर थ्री में इंक्लूड था, उसको अलग से बताने की आवश्यकता नहीं है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।